जय हिंद साथियों, नमस्कार। मैं हूं अभय और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार abhay excel computer में। o level की इस क्लास में आज आप पढ़ेंगे थर्ड चैप्टर LibreOffice राइटर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो जिनका भी एग्जाम है O level M one R five information technology tools and network basis की इस क्लास को अटेंड कर लेंगे। साथ ही साथ एग्जाम से पहले o level की महामैराथन क्लास है उसको आप जरूर देखिएगा। और जिनको भी पीडीएफ की आवश्यकता है वीडियो के नीचे 2000 क्वेश्चंस की पीडीएफ की लिंक दी है, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड करके अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। दोस्तों O level M two R five, O level M three R five अर्थात प्रोग्रामिंग की जो क्लासेस हैं वह हमारे दूसरे चैनल प्रोग्रामिंग ट्यूटोरियल पर हो रही हैं, जिसकी लिंक वीडियो के नीचे दे रखी है। वहां से आप उसकी तैयारी करके आसानी से o level exam को टॉप कर सकते हो। साथ ही साथ क्लास को स्टार्ट करने से पहले आप इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स मेरे साथ जुड़ सकें और आसानी से एग्जाम को टॉप कर सकें। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की ये क्लास, क्योंकि सीधी बात नो बकवास, यही है abhay excel की class. Let's begin in this topic. पहला क्वेश्चन आपका, राइटर में किस मेनू के अंदर फाइंड एंड रिप्लेस का ऑप्शन पाया जाता है? In which menu does find and replace option is found in Writer? Options हैं व्यू, पेज लेआउट, एडिट या फिर इंसर्ट। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? तो राइटर में फाइंड एंड रिप्लेस का ऑप्शन हमें एडिट मेनू के अंतर्गत मिलता है। Option C is right. Note कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। यहां पर हम ओपन कर लेते हैं राइटर को और विद प्रैक्टिकल आपको इन चीजों को समझाते हैं ताकि किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। अब नेक्स्ट, राइटर में किस मेनू के अंदर मेल मर्ज विजार्ड पाया जाता है? मींस मेल मर्ज विजार्ड का ऑप्शन किस मेनू में मिलता है? व्यू, पेज लेआउट, इंसर्ट या फिर टूल्स। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सभी के लिए। तो यहां पर देखिए आपका राइटर ओपन है। यहां पर जब जाते हैं हम इंसर्ट मेनू के अंतर्गत, तो इंसर्ट मेनू में हमें कई सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। जैसे यहां पर देखिए आप पेज ब्रेक का ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है, मूव ब्रेक, इमेज, चार्ट, ऐसे ऑप्शंस मिलते हैं। यहां पर footnote, end note, page number, field, header, footer, ऐसे ऑप्शंस आपको मिलते हैं। तो इनका उपयोग करने के लिए आप इंसर्ट मेनू को विजिट कर सकते हो।
ऐसे ही यहां पर जब आप जाओगे टूल्स मेनू के अंतर्गत, तो टूल्स मेनू में देखिए आपको मिलता है मेल मर्ज विजार्ड का ऑप्शन। कहां मिलता है? टूल्स मेनू के अंतर्गत आपको मेल मर्ज विजार्ड का ऑप्शन मिल जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन आपका डी, टूल्स। ठीक है, अब नेक्स्ट, राइटर में किस मेनू के अंतर्गत foot note and end note का ऑप्शन पाया जाता है? एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे हैं कि कौन सा ऑप्शन किस मेनू में होता है, किसके लिए कौन सी शॉर्टकट की का प्रयोग करते हैं, यही सब पूछता है। ठीक है, तो यहां पर पूछा है कि एंड नोट और फुट नोट का ऑप्शन किस मेनू के अंतर्गत पाया जाता है, टूल्स, व्यू, पेज लेआउट या फिर इंसर्ट। तो यहां पर देखिए जब हम जाते हैं एडिट मेनू में तो यहां पर देखिए अंडू, रीडू ये सारे ऑप्शंस हमको मिलते हैं। जब इंसर्ट पे जाते हैं तो इंसर्ट पे देखिए यहां पर हेडर और फुटर दिया गया है, इनवेलप है, सिग्नेचर लाइन है, और यहीं पर देखें तो आपको फुट नोट और एंड नोट का ऑप्शन मिलता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, इंसर्ट। ठीक है, अब नेक्स्ट, रूलर के लिए शॉर्टकट की है, मीन्स रूलर के लिए हम किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं? Control plus R, control plus shift plus R, alt plus shift plus C या window plus L plus R. तो बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? रूलर के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? रूलर का काम क्या होता है? तो यह विंडो की साइज में फिट करने का काम करता है। यहां पर देखिए आप राइटर में जाते हैं, व्यू में जाएंगे तो यहां पर आपको ऑप्शन मिलता है रूलर का। रूलर की शॉर्टकट की क्या होती है? Control plus shift plus R होती है। जैसे यहां पर क्लिक कर दिया तो देखिए रूलर आ गया। रूलर के अकॉर्डिंग आप विंडो की साइज को फिट कर सकते हो, मीन्स जो भी मार्जिन आपको सेट करना है आप इसके माध्यम से सेट कर सकते हो। रूलर कितने प्रकार के हैं? तो दो प्रकार के हैं। कौन-कौन से? एक वर्टिकल और दूसरा हॉरिजॉन्टल। जैसे इस पर क्लिक कर दिया देखिए एक रूलर आपका इधर भी आ गया। तो इस प्रकार से दो रूलर होते हैं, एक हॉरिजॉन्टल होता है और एक वर्टिकल होता है। बाय डिफॉल्ट में आपका हॉरिजॉन्टल रूलर काम करता है। यहां पर शॉर्टकट की पूछा था तो control plus shift plus R है। कभी-कभी एग्जाम में ये पूछ लेता है कि रूलर को हटाने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं, तो जिस शॉर्टकट की से रूलर को लाया जाता है उसी से इसको हटाया जाता है। तो right answer control plus shift plus R होता है। अब नेक्स्ट, राइटर में किस मेनू के अंदर वर्ड काउंट का ऑप्शन पाया जाता है? वर्ड काउंट क्या काम करता है या क्वेश्चन में एग्जाम में पूछा जाता है। यहां पर है कि किस मेनू में वर्ड काउंट का ऑप्शन मिलता है, टूल्स, इंसर्ट, फॉर्मेट या फिर एडिट।
तो यहाँ पर देखिए आपके सामने ओपन है राइटर। यहाँ पर जब आप जाते हैं टूल्स में तो यहाँ पर आपको मिलता है वर्ड काउंट का ऑप्शन। वर्ड काउंट क्या-क्या काउंटिंग करता है, तो वर्ड काउंट वर्ड अर्थात शब्दों की काउंटिंग करता है, साथ ही साथ कैरेक्टर्स आपके विद स्पेस, स्पेस के साथ कैरेक्टर की काउंटिंग और विदाउट स्पेस कैरेक्टर की काउंटिंग करता है। इसके अलावा पेज वगैरह की काउंटिंग वर्ड काउंट नहीं करता है। तो पूछ लेता है किसकी काउंटिंग नहीं करता, तो पेजों की काउंटिंग नहीं करता है। कहाँ मिलता है? टूल्स मेनू में, ऑप्शन फर्स्ट इज राइट। अब नेक्स्ट, राइटर में फॉन्ट का अधिकतम साइज क्या है, फॉन्ट साइज मिनिमम क्या है और मैक्सिमम क्या है, ये दोनों चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि एग्जाम में दोनों पूछी जाती हैं। कभी-कभी फॉन्ट डायलॉग बॉक्स और कभी-कभी मैक्सिमम ऐसे पूछ लेता है। तो यहाँ पर देखिए आपका राइटर में फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन है, जूम है यहाँ पर, तो मिनिमम कितनी होती है अगर पूछता है तो 6 होता है और मैक्सिमम कितना होता है तो 96 होता है। कितना? 6 टू 96। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा? ऑप्शन डी 96। अब एक चीज और पूछता है कि मिनिमम और ऑप्शन में 6 और 96 नहीं है, तो यहाँ पर जैसे हमने 0 लिख दिया और एंटर कर दिया तो ऑटोमेटिक क्या हो गया? 2 हो गया। मीन्स मिनिमम कितना है, यहाँ पर 2 है, एक करके हम एंटर करते हैं तब भी यहाँ पर 2 हो जा रहा है। तो मिनिमम Libreoffice राइटर की फॉन्ट साइज 2 होती है, लेकिन फॉन्ट डायलॉग बॉक्स की कितनी होती है तो 6 होती है। ऐसे ही मैक्सिमम फॉन्ट डायलॉग बॉक्स की 96 है। अगर यहाँ पर 1000 लिख के हम इंटर करते हैं तो 999.9 ये Libreoffice राइटर की मैक्सिमम फॉन्ट साइज होती है। याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए इतना बड़ा कर्सर हो गया जब ये साइज हमने कर दी। ठीक है, समझ गए आप लोग। अब नेक्स्ट, राइटर में हेल्प का ऑप्शन की शॉर्टकट की क्या है? हेल्प का ऑप्शन कहाँ मिलता है, कभी-कभी ये भी पूछ लेता है, और शॉर्टकट की क्या होती है तो ये भी पूछता है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी आपका। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, F1 राइटर में हेल्प की शॉर्टकट की होती है। यहां पर देखिए विंडो के बाद देखिए दिया गया है हेल्प। हेल्प का ऑप्शन हेल्प मेनू में मिलता है, जहां पे दिया गया है Libreoffice हेल्प शॉर्टकट की के रूप में F1। ठीक है, अब नेक्स्ट, Libreoffice राइटर में सुपर स्क्रिप्ट के लिए शॉर्टकट की है control plus shift plus plus, control plus shift plus P, control plus shift plus B या नन ऑफ दीज. यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक है, इसको हम सही कर देते हैं और यहाँ पर सी टी आर एल होगा।
तो बताइए सुपरस्क्रिप्ट के लिए हम किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं? दो चीजें होती हैं, एक सुपरस्क्रिप्ट और दूसरा सबस्क्रिप्ट। यहां पर ओपन है, यहां पर जूम करते हैं, फॉर्मेट पे जाते हैं, टेक्स्ट पे जाते हैं, तो यहां पर दोनों चीज मिलता है। देखिए सुपर में क्या आता है, पी आता है, इसीलिए control plus C plus P. सब में क्या आता है, बी आता है, इसीलिए control plus C plus B. तो ऐसे ही इन दोनों को आप याद रख लीजिए। ऐसे ही बोल्ड की शॉर्टकट की क्या है, तो कंट्रोल प्लस बी, इटैलिक की control plus I, double underline की भी पूछता है तो control plus T, increase decrease, ये सब कुछ अभी आपको मैं समझाऊंगा, ठीक है। तो यहां पर सुपरस्क्रिप्ट पूछा था तो control plus C plus P. अब नेक्स्ट, राइटर में जूम का अधिकतम समन्वय प्रतिशत कितना है? मीन्स राइटर में अधिकतम जूम कितना हो सकता है? 300, 3000, 400 या फिर 600, बताइए। तो यहां पर राइटर आपका ओपन है, राइटर में जूम कहां दिखाई देता है, तो स्टेटस बार में आप चेक करोगे तो आपको दिखाई देगा। यहां पर स्टेटस बार ओपन है, जूम कर लेते हैं हम। ये देखिए आपका जूम है, इंक्रीज करते हैं तो मैक्सिमम देखिए, मैक्सिमम 600% इसे हम जूम कर सकते हैं। कितने परसेंट? 600%। और मिनिमम भी पूछता है तो मिनिमम कितना कर सकते हैं? 20%। मीन्स जो लिमिट है वो कितनी की है? 20 टू 600% की है। यहां पर अधिकतम पूछा था तो राइट आंसर ऑप्शन डी 600%। अब नेक्स्ट, राइटर में स्वचालित स्पेलिंग चेकिंग के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं? हिंदी पढ़ोगे तो ऐसे ही लाजवाब हिंदी आपको मिलेगी। यहां पर कहा गया है ऑटोमेटिक स्पेल चेकिंग के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं? F7, shift plus F7, control plus F7 या फिर F6। यहां पर इसे सही कर देते हैं। तो बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो यहां पर देखिए राइटर ओपन है, ये ऑप्शन कहां मिलता है, तो हमें टूल्स मिलता है। तो यहां पर देखिए स्पेलिंग चेक करने के लिए F7 और ऑटोमेटिक स्पेल चेकिंग के लिए शिफ्ट प्लस F7 का उपयोग करते हैं और थेजर्स के लिए कंट्रोल प्लस F7 का उपयोग करते हैं। इन दोनों में स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं, तो दोनों याद रखिए, automatic spell checking shift plus F7 और थेजर्स के लिए कंट्रोल प्लस F7 का उपयोग करते हैं। तो यहां पर इसका right answer shift plus F7 हो जाएगा। अब नेक्स्ट, Libreoffice राइटर से बाहर आने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं? Control plus Q, control plus W, control plus T या इनमें से कोई नहीं।
Libreoffice राइटर से बाहर आना और Libreoffice राइटर की करंट विंडो को क्लोज करना दोनों में फर्क है। दो चीजें होती हैं, एक होती है विंडो को क्लोज करना। एग्जाम में पूछा जाता है कि विंडो क्लोज करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं, तो कंट्रोल प्लस डब्ल्यू के द्वारा हम विंडो को क्लोज कर सकते हैं। दूसरा चीज पूछा जाता है कि Libreoffice राइटर को एग्जिट करने के लिए, बाहर जाने के लिए, तो कंट्रोल प्लस क्यू के माध्यम से हम बाहर हो सकते हैं। तो यहाँ पर पूछा था बाहर जाने के लिए, तो कंट्रोल प्लस क्यू होगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा option A control plus Q. ठीक है, अब नेक्स्ट, राइटर में वर्तमान विंडो को बंद करने की शॉर्टकट की क्या है? तो मैंने आपको बताया कि करंट विंडो को क्लोज करने के लिए कंट्रोल प्लस डब्ल्यू का उपयोग करते हैं। Option B is right. अब नेक्स्ट, राइटर में किसी लाइन के प्रारंभ में पहुँचने के लिए क्या करेंगे? Home, control plus home, page up या फिर अप। किसी लाइन के आरंभ में पहुँचना है और किसी पैराग्राफ के आरंभ में पहुँचना है, दोनों में अंतर है, और किसी पेज में आरंभ में पहुँचना है, इसमें भी डिफरेंस है। जैसे यहाँ पर कार करना हमने लिखा dt और F3 हमने प्रेस कर दिया, तो यहाँ पर देखिए एक पैराग्राफ आपका आ चुका है, आ गया ना पैराग्राफ। अब यहाँ पर जैसे हमारा कर्सर क्वाइट के बाद है, है ना, या फिर यहाँ पर हिम में है, अगर हमने होम की प्रेस किया तो देखिए कर्सर कहाँ आ गया, स्टार्टिंग पॉइंट में आ गया। एंड किया लास्ट में, होम किया फर्स्ट में। तो लाइन के आरंभ में जाने के लिए किसका उपयोग करते हैं हम, होम का उपयोग करते हैं। ऑप्शन फर्स्ट इज राइट. लेकिन अगर यहीं पर पूछ लेता है कि पेज के स्टार्टिंग में जाने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं, तो कंट्रोल प्लस होम करेंगे तो हम पेज की स्टार्टिंग में चले जाएँगे। या पैराग्राफ की स्टार्टिंग में जाने के लिए किसका उपयोग करते हैं, तो कंट्रोल प्लस होम का करते हैं। याद रखिएगा। अब नेक्स्ट, Libreoffice राइटर में फॉन्ट का आकार बढ़ाने के लिए शॉर्टकट की क्या है? फॉन्ट आकार को बढ़ाना और घटाना दो चीजें होती हैं। यहां पर देखिए आपको विद प्रैक्टिकल समझाते हैं। जब आप जाते हो फॉर्मेट में, टेक्स्ट में, तो यहां पर इंक्रीज साइज और डिक्रीज साइज का ऑप्शन आपको मिलता है। इंक्रीज साइज के लिए कंट्रोल प्लस क्लोज ब्रैकेट और डिक्रीज के लिए कंट्रोल प्लस ओपन ब्रैकेट का उपयोग करते हैं। तो दोनों आप नोट करिएगा, दोनों आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहां पर पूछा गया था आकार को बढ़ाना है, मींस इंक्रीज करना है, तो इंक्रीज करने के लिए कंट्रोल प्लस क्लोज ब्रैकेट का उपयोग करते हैं। अब नेक्स्ट, राइटर में प्रिंट प्रीव्यू के लिए शॉर्टकट की क्या है बताइए। राइटर में प्रिंट प्रीव्यू के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं? Control plus F two, control plus shift plus O, control plus shift plus P या फिर कंट्रोल प्लस पी। बताइए प्रिंट प्रीव्यू के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं? प्रिंट प्रीव्यू का मतलब क्या होता है आप सभी जानते हैं, पूर्वावलोकन। ठीक है, तो इसका right answer control plus shift plus O होगा। ठीक है, यह ऑप्शन कहाँ मिलता है तो ये भी आप देख लीजिए। यहाँ पर जाएंगे फाइल मेनू में तो यहाँ पर प्रिंट प्रीव्यू का ऑप्शन आपको मिलता है, क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आप डॉक्यूमेंट का प्रीव्यू देख सकते हैं। डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने से पहले हम अपने प्रिंट को किस प्रकार से चेक कर सकते हैं, तो प्रिंट प्रीव्यू के माध्यम से चेक कर सकते हैं। एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि क्या प्रिंट प्रीव्यू के दौरान हम डॉक्यूमेंट में एडिटिंग कर सकते हैं, तो जी नहीं, किसी प्रकार की कोई एडिटिंग हम नहीं कर सकते हैं। ये याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब नेक्स्ट, नए डॉक्यूमेंट को क्रिएट करने के लिए कौन सी की यूज की जाती है? Control plus shift plus C, sorry control plus C, control plus M, control plus N या control plus T. Means LibreOffice Writer में अगर आप नया डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हो तो नए डॉक्यूमेंट को बनाने के लिए हम किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं? न्यू डॉक्यूमेंट का ऑप्शन कहाँ मिलता है, तो फाइल पे आप जाते हो, यहाँ पर न्यू का ऑप्शन है, यहाँ से आप नया डॉक्यूमेंट क्रिएट कर सकते हो। तो इसकी शॉर्टकट की क्या होती है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कंट्रोल प्लस एन होती है। याद रखिएगा, न्यू के लिए कंट्रोल प्लस एन, ओपन के लिए कंट्रोल प्लस ओ का उपयोग करते हैं। तो यहाँ पर इसका right answer option C control plus N. अब नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा विकल्प वर्ड प्रोसेसर है? सभी सही विकल्पों का चयन कीजिए। मीन्स कौन सा ऐसा है जो वर्ड प्रोसेसर का कार्य करता है? Google Doc, LibreOffice Writer, MS Word या फिर ऑल ऑफ द अबव. बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए गूगल डॉक्यूमेंट भी वर्ड प्रोसेसिंग का काम करता है, लेटर वगैरह बनाते हैं। Libreoffice राइटर में भी वही काम होता है और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में भी वही होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option D, all of the above. अब नेक्स्ट, सेव, प्रिंट और क्लोज कमांड किस विकल्प में उपलब्ध हैं? इंसर्ट, फाइल, टूल्स या फिर फॉर्मेट। बताइए सेव, प्रिंट और क्लोज कमांड किस विकल्प में है? तो यहां पर देखिए, जब हम जाते हैं राइटर में, जूम कर लेते हैं, यहां पर जब आप जाओगे फाइल में तो फाइल मेनू के अंतर्गत आपको मिलता है न्यू, Open, save, save as, save a remote, save a copy, यहीं पर आपको मिलता है क्लोज, यहीं पर ओपन, यहीं पर प्रिंट। तो पूछा था प्रिंट, सेव और क्लोज, तो कहां पर है? फाइल मेनू में पाया जाता है। तो इसका राइट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी फाइल मेनू। ठीक है, अब नेक्स्ट, डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने की शॉर्टकट की क्या है? File export, file send, file print या नन ऑफ these. देखिए प्रिंट करना है तो एक्सपोर्ट करने से प्रिंट तो होगा नहीं, एक्सपोर्ट करने से एक्सपोर्ट हो जाएगा, सेंड करने से सेंड हो जाएगा। तो राइट आंसर यही है कि हम फाइल पे जाएंगे और फिर प्रिंट पे क्लिक कर देंगे तो हमें डॉक्यूमेंट का प्रिंट आउट मिल जाएगा। मीन्स राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? Option C. अब नेक्स्ट, मौजूदा फाइल में किए गए बदलावों को करने के लिए शॉर्टकट की क्या है? मीन्स जो भी फाइल है अगर उसमें बदलावों को सेव करना चाहते हैं तो उसके लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करेंगे? File save, insert save, home save या नन ऑफ these. बताइए क्या होगा इसका आंसर? तो फाइलों में बदलाव किया गया, इसको सेव करना है तो देखिए यहाँ पर इंसर्ट मेनू तो होती है लेकिन इंसर्ट में सेव नहीं होता। यहाँ पर होम मेनू तो होती नहीं है, फाइल मेनू है तो इसका right answer option A, file पे जाके सेव पे क्लिक कर देंगे तो जो भी चेंजिंग हमने की है वो वहां पर चेंज हो जाएगी। तो ये थे Libreoffice राइटर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। कल की क्लास में आप पढ़ेंगे Libreoffice कैल्क के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, तो इसे आप याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और मॉक टेस्ट जरूर दीजिएगा ताकि आपकी तैयारी कितनी हुई है आप देख सकें। विजिट कर लीजिए abhay excel dot com और जिन्हें पीडीएफ की आवश्यकता है वीडियो के नीचे 2000 क्वेश्चन की पीडीएफ की लिंक दी है, वहां से पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए और abhay excel computer की महामैराथन क्लास को जरूर देखिए। Thanks for watching my video. फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।